बारिल करने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है आरोपी मुहम्मत करीम को पुलिस ने नागदा से गिरफ्तार किया है तो रेपकान में वीडियो वारल जिसने किया है उस पर भी कारवाई होगी ये कल ही पुलिस ने साफ कर दिया था वीडियो बना कर उसे वारल कर दिया गया और अब जिसने वीडियो वारल किया वो आरोपी उस तक पुलिस पहुँच चुकी है नागदा से उसे पकड़ लिया गिरफतार कर लिया गया है इसमें प्रतक से दारा बाततर सततर 294 बीएनस भारती नाय सहीं था आईटी आक्ट और इंडीसिंट रेप्रेजेंटेशन और वुमेंट आइट की दारा चार के तहत इसमें मामलत दर्श किया गया अभी इस और पुलीस रिमांड लेकर पूछ आज हमारी जारी आजे पटवा हमारे सयोगी उजेन से हमारे साथ जुड़ रहे हैं अजे जिस तरह से सीम सिटी में ये वार्दात हुई थी उसको बाद बहुत सक्रिता यहां पर पुलिस ने दिखाई है और उस आरोपी को पकड़ लिया है जिसने वीडियो बारेल किया था जी देखिए उजेन में इस तरीके से महिला के साथ फुटपात पर शादी का जासा देकर जो तुसक्रम जैसी गट्ना को अंजाम दिया गया था उसी दिन पुलिस ने आरोपी को गिरपतार कर लिया था महिला के बायान पर लेकिन पुलिस के लिए सबसे बड़ी चुनोती जिसने इस वीडियो को बना कर सोसल मीडिया पर बायरल किया था पुलिस लगातार उस आत्मी की तलास कर रही थी वहीं पुलिस ने स्मार्ट सीटी की केमरे चेक किये और चेक करने पर पता चला कि नागदा से आने वाली बस में मुहमत सलीम नामक प्रकास नगर का नागदा कर दिया लेकिन पुलिस को स्री स्मार्ट सीटी के केमरों की मदद के करण पता चला कि ये विक्ति नागदा करेने वाला है उसको पकड़ने में सफलता हासिल किये और पेले से ही इस पर कई मामले दरजें और अप्रादिक रिकार्ट इस पर मामले दरजें इसी के साथ जो पु कितने मामले दरजें और ये वीडियो बना कर इसने सोचल मीडिया पर जो बाइरल किया था इस वीडियो को बनाने का उद्देश और बाइरल करने का उद्देश क्या था और कौन को लोग इसके पीचे सामील है इसकी भी पता की जा रही और कितने लोगों को इस वीडियो को पूरा विडियो वारल कर दिया था तैतालीस साल का ये आरोपी मुहम्मद सलीम नागदा करेने वाला है उजयन आया था इसका आप्राधिक बैक्ग्राउंड भी रहा है और अब पुलिस ये पता लगा रही है कहीं इसने जानबूर्च कर कोई इसके पीछे साजिश तो नहीं है जिसने उस दुश्कर्म कान का विडियो बनाया और से सोशल मीडिया पर वारल कर दिया अजय पटवा बहुत धन्यवाद आपका इस पूरी बात चीत के लिए